ध्यान से देखिएगा इस लाल धागे को। इस लाल धागे का प्रयोग पूजा पाठ में, तंत्र मंत्र में, जादू टोना में बहुत ही काफ़ी मात्रा में इसका प्रयोग किया जाता है। इस लाल धागे से आप किसी भी स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत पैदा कर सकते हैं। उस स्त्री के पास में आपको जाने की जरूरत नहीं होगी, बस घर बैठे आपको ये वशीकरण टोटका करना है, सिर्फ लाल धागे से, लाल मौली से। बस दो से तीन मिनट का समय आपको लगेगा। उसके बाद में वो स्त्री हमेशा हमेशा के लिए आपके प्यार में दीवानी हो जाएगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। कैसे करना इस वशीकरण टोटका को, आइए बताते हैं। उसके पहले यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा। वशीकरण, वशीकरण का मतलब होता है किसी भी इंसान को अपने वश में करना, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो। यदि आप अपने प्यार को वश में करना चाहते हैं, प्यार को पाना चाहते हैं, प्यार के दिल में मोहब्बत भरना चाहते हैं, उससे शादी करना चाहते हैं, तो आप एक लाल धागा लेकर के, लाल मौली लेकर के घर बैठे आप इस वशीकरण टोटका को जरूर कीजिएगा। आप जिसे भी चाहते हैं वो भी आपको चाहने लगेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। यदि वह स्त्री आपके नंबर को ब्लॉक कर दी है, आपसे बात नहीं करती है, नफरत करने लगी है और किसी से बात करने लगी है, कोई बात नहीं है, बस आप आराम से चोरी चुपके घर बैठे इस वशीकरण टोटका को कर दीजिए। उस स्त्री को पता भी नहीं चलेगा और वो आपकी दीवानी हो जाएगी और आपके पास खुद चलकर आने लगेगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। किसी भी लड़का को अपने प्यार में दीवाना बनाना हो या किसी भी लड़की को अपने प्यार में बेचैन करना हो तो आप इस वशीकरण टोटका का प्रयोग जरूर कीजिएगा। ये बहुत ही शक्तिशाली पावरफुल वशीकरण टोटका है। मेरे प्यारे प्यारे भक्तों, यह आजमाया हुआ है और इस वशीकरण टोटका से अब तक की लाखों लोगों का काम हुआ है। सिर्फ लाल धागा बहुत ही आसान है। इसके अलावा आपको दूसरा कोई भी चीज़ लेने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे आपको करना है। भक्ति में ही शक्ति होता है। मन में विश्वास रखिएगा तो आप किसी को भी हासिल कर सकते हैं। आइए बताते हैं कि सिर्फ लाल धागे से आप किसी भी स्त्री के दिल में अपने लिए मोहब्बत कैसे पैदा कर सकते हैं। आइए बताते हैं। सबसे पहले आप क्या कीजिएगा, जो लाल धागा होता है, ये जो लाल धागा है, इस लाल धागे को आपको क्या करना है, ध्यान से देखिएगा। कम से कम अपने शरीर का, जो भी आपका शरीर का हाइट है, अपने शरीर के हाइट के अनुसार इस लाल मौली को, लाल धागे को तोड़ना है, इसमें से, बंडल में से। उसके बाद में इस लाल धागे का करना क्या है ताकि वो स्त्री आपसे मोहब्बत करने लगे, आइए बताते हैं। जैसे ही आप लाल धागा ये आप ले लीजिएगा, उसके बाद में क्या कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, इस लाल धागे को ले करके आप जिस भी स्त्री को वश में करना चाहते हैं उसका नाम सात बार लेकर के आप क्या कीजिएगा, ध्यान से देखिएगा, इस प्रकार से आप लाल धागे में इस प्रकार से गांठ मारिएगा। ध्यान से देखिएगा, इस प्रकार से गांठ मारेंगे और उस स्त्री का नाम सात बार लेकर इस पर फूंक मार देंगे इस गांठ पे। उसके बाद में आप एक और गांठ मारिएगा, ठीक है ना, एक और गांठ मारिएगा और क्या कीजिएगा, उस स्त्री का नाम सात बार लेकर फूंक मार दीजिएगा, ठीक है ना। उसके बाद में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, आपको करना क्या है, इसके ठीक बीचों बीच में दो गांठ हो गया है, इसके ठीक बीचों बीच में आपको करना क्या है, ध्यान से देखिएगा, इस दोनों गांठों के बीच में आपको एक और गांठ लगाना है, ठीक है ना। और उस गांठ को लगाने के बाद में अपना नाम सात बार लेना है और फूंक मार देना है, यानी कि दोनों गांठ के बीच में आपका ये नाम वाला गांठ रहेगा। उसके बाद में इस लाल धागे को, लाल मौली को करना क्या है, ध्यान से देखिएगा। जहाँ भी आपको दिख जाए इमली का पेड़, इमली का जो पेड़ का जो जड़ होता है, पेड़ जो होता है, उस पर आपको इसको क्या करना है, लपेट देना है, जितना भी हो लपेट देना है। और जब भी लपेट रहे हैं उस समय उस स्त्री का चेहरा अपने मन में बसाए रखना है, बस दूसरे जगह ध्यान नहीं भटकाना है। बस चमत्कार देखिए, जैसे लपेट कर वहाँ से घर वापस आइएगा, उसी समय से उस स्त्री के दिल में, उस लड़की के दिल में आपके लिए मोहब्बत भरना शुरू हो जाएगा और वो आपसे प्यार करना शुरू कर देगी, आपके बिना नहीं रह पाएगी। ये बहुत ही पावरफुल है, बहुत ही शक्तिशाली है, बस करने की देरी है, असर खुद चमत्कार खुद देख लीजिएगा, ठीक है ना। जहाँ भी समझने में दिक्कत हुआ हुआ नीचे कमेंट कीजिएगा, हम आपकी मदद करेंगे। और सावधान रहे, सतर्क रहे, VASHIKARAN के नाम पे किसी को भी पैसा नहीं दीजिएगा। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि हम जितने भी वीडियो आएंगे सबसे पहले आप ही के पास में जाएगा।